गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आप देख रहे हैं मार्केट का हाल आज भी वैसा ही है, सेम जैसा अभी चल रहा है। आप देख रहे हैं कि लगभग एक पूरा वीक हो रहा है धीरे धीरे, और बीटीसी वहीं आपका उनतीस हज़ार तीन सौ, दो सौ, तीन सौ, दो सौ बस यहीं झूल रहा है, इसके ना आगे ना इसके पीछे। हाँ, थोड़ा सा रात को आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा मैनिपुलेशन तो हुआ है। आप जो ये बड़ी बड़ी कैंडल्स देख रहे हैं, यानी जो बड़ी बड़ी विक्स लगी हुई हैं, तो आप यहाँ ये कह सकते हैं कि हाँ थोड़ा सा यहाँ पर करने की कोशिश की थी कि इसको थोड़ा अप एंड डाउन किया जाए, और वो हुआ भी है। और ये लगभग आप देख रहे हैं 24 आवर का मैं चार्ट आपके सामने खोल के बैठा हूँ, और ये लगभग उनतीस तीस हज़ार के आसपास तक गया है। थोड़ा सा कहीं कहीं किसी किसी एक्सचेंज पर आपको तीस हज़ार मिला भी होगा ये, वैसे तो उनतीस हज़ार नौ सौ के आसपास समथिंग रहा है। और ये यहाँ से तो हल्का सा उन्नीस, उनतीस हज़ार दो सौ से उनतीस हज़ार दो सौ ढाई सौ था, और वहाँ से ये सीधा लगभग छः सौ सात सौ डॉलर का अप एंड डाउन था। और ये बहुत, ये आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा टाइम ऐसे ये नहीं रहा है। तो कहीं ना कहीं ये तो थोड़ा बहुत मैनिपुलेशन तो मैंने कहा था, देखिए जब ये आपका एफ ओ एम सी की मीटिंग का जो आसपास जब ऐसा टाइम होता है तो वहाँ पर ये सब चीज़ें चलती हैं। और वही है देखिए आज जैसे एक तारीख हो चुकी है और कल और परसों, तो ये इस तरीके के थोड़ी थोड़ी ये अप एंड डाउन्स आपको देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर आप केयरफुल रहें। बाकी और ऐसा मीटिंग में कुछ जो निकल के आएगा उसके बाद ही मार्केट का रिएक्शन और पता चलेगा। वैसे जो न्यूज़ निकल रही हैं वो वही निकल रही है कि इंटरेस्ट रेट को और कट किया जाएगा। देखिए कंफर्म तो कल जब पावेल साहब कुछ बोलेंगे, पावेल साहब कोई स्पीच देंगे आके, देखिए तभी पता चलेगा। लेकिन जो कहते हैं पहले से कुछ न्यूज़ निकलने लगती हैं तो वो जो निकल रहा है वो सब यही है कि साहब हो सकता है कि इंटरेस्ट रेट को और कट किया जाए। यहाँ बीटीसी का डोमिनेंस वही है अभी भी सैंतालीस परसेंट के आसपास, यानी प्लस ही है थोड़ा सा। और ये भी आप लगभग यही पाँच छः दिन से आप यही देख रहे हैं। तो बीटीसी के डोमिनेंस में भी देखिए बहुत ज़्यादा, क्यों? क्योंकि प्राइस भी वही है, प्राइस भी ज़्यादा घटा बढ़ा है नहीं, तो ज़्यादा ये उसमें भी वॉल्यूम आया नहीं है। तो उस हिसाब से लगता है कि अभी आ, परसों तक आपको इंतजार करना पड़ेगा, यानी कल दो तारीख और तीन तारीख, उसके बाद ही मार्केट के मूवमेंट का थोड़ा सा अप एंड डाउन का कुछ क्लियर होगा। उसके बाद में देखिए अठारह सौ तिरासी डॉलर अभी इस टाइम ट्रेड है और लगभग थोड़ा सा डाउन ट्रेंड इसका अभी स्टार्ट है। पूरी मार्केट का ही फिलहाल यही हाल है। आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप ये देखिए कहीं भी कुछ ऐसा नहीं लग रहा है कि फ़िलहाल कोई टोकन ऐसा हो जो बहुत ज़्यादा पंप की स्थिति में हो। हाँ, टी यू एस डी में ज़रूर, लेकिन ये एक स्टेबल कॉइन है तो इसमें आप देख रहे हैं हल्का सा ट्रेंड अच्छा है। लेकिन टी यू एस डी को देखिए, एक तो binance ने भी अच्छा खासा सपोर्ट कर रखा है, क्योंकि binance जो है बी यू एस डी की जगह पे टी यू एस डी को एक तरह से पूरी तरीके से सपोर्ट कर रहा है। तो binance ने बी यू एस डी तो छोड़ ही दिया जो अपना स्टेबल कॉइन था इनका। तो बाकी देखिए पूरी मार्केट में फिलहाल मिक्स मैच जैसा ही रिएक्शन है। यहाँ देखिए मैं आपको ये कॉइन गीको का बीटीसी का ही चार्ट दिखा रहा हूँ। आप देख रहे हैं ग्रीन वाली कैंडल कितनी बड़ी बड़ी दो कैंडल है। ये इतनी बड़ी बड़ी जब दो कैंडल या एक कैंडल जो बनती है तो वहाँ पर ये क्लियर हो जाता है कि हाँ यहाँ मैनिपुलेशन किया गया, यानी कि यहाँ ज़बरदस्ती मार्केट को एक तरह से ऊपर चढ़ाया गया। कहीं ना कहीं जो लोग ये सोच के बैठे थे कि शायद मार्केट नीचे जाएगा, यानी कि शॉर्ट्स लेके बैठे थे, जो अपना शॉर्ट पोजीशन खोल के बैठे थे, उनको लिक्विडेट करने के लिए।
उसके बाद फिर दोबारा से आप देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा सा जो है फिर से मार्केट को नीचे लाया गया। देखिए आप बड़ी सी कैंडल रेड देख रहे हैं और उसके बाद फिर उसके आगे देखिए छोटी सी रेड कैंडल है, लेकिन उसकी विक देखिए कहाँ तक नीचे गई है। तो ये कहीं ना कहीं फिर जो है मार्केट को जहाँ थी वहीं लेके आ गए, यानी यहीं से चले थे यहीं आ गए। तो जो थोड़ा सा इनको कहते हैं अप एंड डाउन करना था वो उन्होंने कर दिया। तो यहाँ देखिए मैनिपुलेशन तो मैं हमेशा कहता हूँ कि ये व्हेल्स जो है ना कभी भी और कुछ भी कर लेते हैं। और हम यहाँ देखिए baby doge के प्राइस पर देखिए किसी तरह का कोई इम्पैक्ट नहीं है। आप देख रहे हैं पूरा रेड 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 और डाउन ट्रेंड ही है नीचे, यानी कि अप ट्रेंड की तरफ कहीं कोई ऐसा नहीं नज़र आ रहा कि साहब जो बर्निंग का इनकी जो न्यूज़ आ रही है उससे किसी तरह का कोई इनके प्राइस पर इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो कहीं ना कहीं ये एक तरह से कम्युनिटी के लिए तो कोई बहुत बढ़िया न्यूज़ नज़र नहीं आ रही, क्योंकि प्राइस पर किसी तरह का कोई इम्पैक्ट नहीं आ रहा। क्योंकि अब मुझे लगता है इनको थोड़ी बहुत नहीं, क्योंकि जितनी बड़ी संख्या में इनकी सप्लाई है उसको उतनी बड़ी संख्या में ही इनको ख़त्म भी करना होगा, तो तभी कुछ मुझे लगता है इसमें एक अच्छा खासा ट्रेंड नज़र आ सकता है। लेकिन फ़िलहाल तो आप इसमें बहुत ज़्यादा उम्मीद ना करें, जो मैंने कहा कि कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पे यानी PEPE, देखिए एक बार फिर से इसने जो है एक हल्की सी उछाल मारी है और लगभग जो है साठ परसेंट के आसपास, पैंसठ परसेंट ये ट्वेंटी फोर आवर में गया है। लेकिन आप यहाँ एक चीज़ ये देखने की कोशिश कीजिए, इसमें भी बहुत बड़ा पंप डंप भी चल रहा है, ऐसा नहीं है कि नहीं चल रहा है। इसमें कुछ ही वॉलेट हैं जो इसके प्राइस को मैनेज कर रहे हैं। देखिए मैंने बाकायदा वॉलेट की लिस्ट वगैरह भी आपको इससे पहले वीडियो में दी हुई है। तो भाई देखिए ऐसे टोकन्स में हम ये नहीं कह सकते कि ये हाँ ठीक हैं, आप इनमें थोड़ा सा विश्वास कर सकते हो, नहीं भाई, क्योंकि जो ये हिस्ट्री ही सारी इनकी खुली पड़ी है बाहर कि सब कुछ जो वॉलेट हैं और कुछ लोग हैं वही इसमें जो है सारा खेल खेल रहे हैं। तो फिर इनके प्राइस ऊपर जाना नीचे जाना तो वो कहता है रिस्क है पूरा। आप जितना रिस्क ले सकते हैं उतना आप इसमें खेल सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ठीक है भाई रिस्क ले सकता हूँ तो बिल्कुल आप बिल्कुल खेलिए। अगर रिस्क नहीं ले सकते तो देखिए फिर मैं ऐसे टोकन्स में आपको बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप जो है इसमें बिल्कुल भी पैसा लगाएं। ये हंड्रेड परसेंट रिस्क है। क्यों? क्योंकि अगर वो वॉलेट जो है चार पाँच वॉलेट अगर उन्होंने मान लीजिए डंप कर दिया प्राइस को, तो आपको तो इस चीज़ का बिल्कुल भी भनक भी यानी एहसास भी नहीं होगा, तब तक प्राइस डाउन हो जाएगा। तो ऐसे टोकन्स में देखिए इस चीज़ का थोड़ा सा आप ख्याल रखिएगा। बाकी हाँ रिटर्न मिल रहा है बिल्कुल, जो शॉर्ट टर्म में अगर कोई रिटर्न लेना चाहता है तो उसके लिए बिल्कुल रिटर्न हाजिर है, आप ले सकते हैं भाई। पैंसठ परसेंट रिटर्न आपको मिल रहा है ट्वेंटी फोर आवर में। लेकिन मुश्किल वही है कि कुछ ही वॉलेट के हाथ में सारी पावर है और वही इसको अप एंड डाउन कर रहे हैं। इस PEPE की यही हकीकत है। इसके बारे में मैं बहुत डिटेल में आपको बहुत सी चीज़ें बता चुका हूँ कि ये जो है क्या है।
तो भाई आप यहाँ अगर आप हंड्रेड परसेंट रिस्क ले सकते हैं तो इन्वेस्टमेंट करके आप प्रॉफिट ले सकते हैं, लेकिन लालच न करें तो ज़्यादा बेहतर है। प्रॉफिट मिलता है लेते जाइए, इन्वेस्ट करते जाइए, प्रॉफिट लेते जाइए, इसी के लिए ये टोकन ठीक है। वरना देखिए जो रिस्क नहीं ले सकते भाई वो प्लीज़ ऐसे टोकन से दूर रहें। तो देखिए और मार्केट में ऐसा कुछ खास चल नहीं रहा है, मार्केट जो है बिल्कुल वही मैंने कहा था ना, नीरस और साइड वे है, और भी मार्केट में कोई बहुत बड़ा अपडेट ऐसा कुछ है नहीं। मार्केट आपका देखिए दो तारीख को जो मीटिंग है उसके बाद ही कुछ आपको थोड़ा सा ट्रेंड इसका सही नज़र आएगा। तो चलिए दोपहर में मिलते हैं किसी एक अर्जेंट वीडियो के साथ, वो होगा फ्रॉड से लेकर के भाई कैसे कैसे फ्रॉड हो रहे हैं और आपको कैसे कैसे आपके कहते हैं फंड को जीरो किया जा सकता है, कैसे आपसे जो है पैसा निकाला जा सकता है फ्रॉड के ज़रिए। तो आप थोड़ा सा इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो होगा earn with Rohitash पर आज दो ढाई बजे के आसपास, तो आप ज़रूर इसको देखिए। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।